हमारा आज का टॉपिक है how to off Chrome notification in Oppo, यानी कि ओप्पो के मोबाइल में क्रोम नोटिफिकेशन बंद कैसे करें, उसको हमेशा के लिए ऑफ कैसे करें, आइए जानते हैं। यहाँ पे आपको दिक्कत आती होगी कि आपने कई सारी वेबसाइट विजिट करी होगी जिसकी वजह से आपके फ़ोन पे गंदे गंदे नोटिफिकेशन आ रहे हैं। तो इसको अब बंद करने के लिए आपको जाना पड़ेगा अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में ही। तो गूगल क्रोम में ही वो सेटिंग दे रखी है, आपको अदर से कोई एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करना है। तो गूगल क्रोम में जाइए। गूगल क्रोम में जाने के बाद एक नया पेज लीजिए, आपको ऊपर मिलेगा यहाँ पे तीन डॉट, एरो मिल जाएगा या तीन डॉट मिल जाएंगे। तो मैं आपको दिखा देता हूँ दूसरे फ़ोन में एग्जाम्पल के लिए। तो ऐसा तीन डॉट मिल जाएगा आपको, आप इस पर टच करोगे या आप अपने ओप्पो के मोबाइल में यहाँ पे तीन डॉट पे टच करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा सेटिंग्स, यहाँ पे देख सकते हैं, वरना यहाँ पे सेटिंग्स मिल जाएगा। तो सेटिंग्स पे आना है आपको मेन। सेटिंग्स पे आने के बाद ऐसा पेज आ जाएगा, थोड़ा बहुत आपको चेंज मिल सकता है। यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आना है, यहाँ पे आपको मिलेगा नोटिफिकेशंस, ढूंढ लीजिए इसको, ये आपको ईजिली मिल जाएगा। तो इस पर टच करें और यहाँ पे आपको ऊपर मिलेगा अलाउ नोटिफिकेशन, तो सिंपल इसको बंद कर दीजिए और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। अब कोई भी गूगल क्रोम की तरफ से नोटिफिकेशन नहीं आएगा। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करना मत भूलिएगा।